नमस्कार दोस्तों, आज हम इस पाम का एनालिसिस करते देखते इस पाम में क्या खासियत है। सबसे पहले नज़र जाती है इस पाम की रेक्टेंगल शेप की ओर। जब रेक्टेंगल शेप होता है तो व्यक्ति ज़्यादातर अपना कार्य बोलकर करता है और फर्स्ट उंगली अच्छी खासी बैंड हो रही है गुरु पर्वत की ओर, तो ये भी व्यक्ति को धार्मिक भावना की ओर इशारा कर दी है। और इनकी छोटी उंगली फर्स्ट फैलेंज तक लगभग पहुंच रही है, थोड़ी सी कमी रह रही है, तो ज़्यादा उस तरह की कमजोरियां नहीं रहेगी। डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, कम्युनिकेशन, चीज़ों को संभाल कर रखना, ये सारे गुणों में थोड़ी सी कमी होगी। इसके अलावा कोई ज़्यादा टेंस वाली बात नहीं। और इनका अंगूठा भी देखिए कितना बड़ा है, तो ये भी स्ट्रांग व्यक्तित्व की ओर इशारा करता है। और फर्स्ट फैलेंज काफ़ी बड़ा होने के कारण एक जिद्दी टाइप का नेचर होता है। व्यक्ति कोई काम के पीछे लग जाए तो अच्छा खासा उसे कंप्लीट करके ही छोड़ता है। और सेकंड फैलेंज थोड़ा सा कम है एवरेज से, तो चीज़ें समझाने में थोड़ी सी कमी रहती होगी इनकी। पाम का कलर गेहूं के तरह है, तो ये ऐसे लोगों का बहुत ज़्यादा एक्सपेंस नहीं होता है जीवन में। अब चलते बुध पर्वत की ओर। बुध पर्वत ना ज़्यादा उभरा है ना ज़्यादा दबा हुआ है, योग्य बुध पर्वत है और उस पर खड़ी लाइनें भी है। तो बुध पर्वत की ओर से तो मुझे कोई माइनस पॉइंट दिख नहीं रहा है। बिजनेस एक्यूमेन इनमें अच्छा खासा होगा क्योंकि अपनी जगह पर ये उठा हुआ है, तो ऐसे लोगों में और बोली भी अच्छी खासी होगी। अब चलते इनके सूर्य पर्वत पर। सूर्य पर्वत पर स्ट्रॉन्ग सूर्य रेखा नहीं है, एक सूर्य रेखा है, एक यहाँ से लाइन आ रही है, ये प्रॉपर्टी की ओर भी इशारा करती है बहुत बार पिता की ओर से। और एक अगर यहाँ पर स्क्वायर बनता होगा, ये बहुत लाइट लाइन से है, अगर यहाँ पर ये स्क्वायर बनता होगा तो ये व्यक्ति का जब स्क्वायर यहाँ पर बनता है तो व्यक्ति का फैला हुआ कामकाज होता है, मल्टी सिटी कामकाज होता है। पर ये कंप्लीट होना ज़रूरी है किसी भी चारों एंगल से। और एक बढ़िया साइन इनके सूर्य पर्वत पर है, वो ये प्रॉपर्टी धन रेखा हृदय रेखा को मिलाकर बनने वाला है ये साइन। ये व्यक्ति को मल्टीपल प्रॉपर्टी का सुख देती है। और यहाँ पर एक बढ़िया सी साइन बनी हुई है विद्या रेखा। ये व्यक्ति को बेसिक ज्ञान, बेसिक ज्ञान ऐसे लोगों में बहुत ज़्यादा होता है। बचपन से इनको लोग पूछ पूछ कर काम करते हैं, इनके जो बचपन में जो दोस्त होंगे वो, और जैसे जैसे उम्र बढ़ती है वैसे वैसे इनको पूछ कर काम करने वाले लोगों की संख्या बढ़ जाती है। अब यहाँ पर देखिए, एक रेखा अच्छी खासी सूर्य पर्वत की ओर देख रही है। तो ये हंड्रेड परसेंट इनके जीवन में विदेश से धन प्राप्ति के योग दिख रहे और इनकी जो जीवन रेखा है वो भी इस तरह से चंद्र पर्वत पर जा रही है। ये हंड्रेड परसेंट आज नहीं तो कल ये विदेश में सेटल हो जाएंगे, क्योंकि ये रेखा धन रेखा प्लस जीवन रेखा विदेश की ओर जा रही है। तो ऐसे लोगों का पूरा चांस बन जाता है जीवन में कि व्यक्ति विदेश चला जाता है। और इसी शनि पर्वत पर फ्लैट है, काफ़ी अच्छा है, शनि पर्वत रोड की तरह है और यहाँ पर मनी रिसीविंग एंटेना भी बना हुआ है। तो ऐसे लोगों के जीवन में आम लोगों से ज़्यादा धन आता है। तो शनि पर्वत की ओर अच्छी खासे साइन है, बुढ़ापे तक इनके पास अच्छा खासा धन हो जाएगा। और ये धार्मिक और सामाजिक क्षेत्र में भी खर्चा करेंगे, क्योंकि जिसके पास बुढ़ापे में अच्छा खासा धन होता है तो व्यक्ति खर्च करता है अपने दिल से। अब इनके चलते गुरु पर्वत पर, गुरु पर्वत यहाँ से देखिए एक हॉरिजॉन्टल लाइन चल रही है और यहाँ पर भी चल रही है, और इस तरह से ये मल्टीपल प्रॉपर्टी की ओर इशारा करती है। हाँ, बीच बीच में होगी, कांस्टेंट मल्टीपल इनकम नहीं होगी इनकी, कोई एक व्यवसाय से यहाँ से, कोई यहाँ से, और ये इस तरह से बन रही है। एक कंटिन्यू इनकम की ओर इशारा कर रही है और ये दो बीच बीच में अलग अलग वस्तुओं से इनके पास धन आता रहेगा। तो मल्टीपल इनकम की रेखाएं बनी हुई है। और गुरु पर्वत है तो इलाका बड़ा लिया हुआ, पर थोड़ा सा यहाँ से उभार ज़्यादा है, तो व्यक्ति को या तो परिवार से दूर रहना पड़ता है या परिवार में मतभेद शुरू होते और पति पत्नी के बीच भी चांसेस बढ़ जाता है मतभेद होने के, इस तरह के गुरु पर्वत के कारण। अब चलते इनके अंदरूनी मंगल की ओर। अंदरूनी मंगल काफ़ी अच्छा है और अच्छा खासा इलाका लिए हुए है, तो ये पर्वत इनको शारीरिक क्षमता काफ़ी अच्छी प्रदान करता है। और यहाँ पर बहुत सारी लाइनें चल रही है, तो ये चिंतित स्वभाव की ओर इशारा करती है। और व्यक्ति के जीवन में जब राहु रेखाएं काटती है तो व्यक्ति की चिंता रेखाएं होना स्वाभाविक है। अब चलते इनके बाहरी मंगल की ओर। बाहरी मंगल बहुत ज़्यादा उभरा हुआ नहीं है, मध्यम है, तो किसी से तो एनर्जी के साथ मिलते होंगे और किसी से नॉर्मल रहकर पहले चेक करते होंगे और फिर आगे बढ़ते होंगे, इस तरह की मानसिकता होगी। इनका चंद्र पर्वत, जिसका भी विदेश से योग रहता है, उसका चंद्र पर्वत ऑलवेज अच्छा रहता है। और इनका भी चंद्र पर्वत काफ़ी अच्छा है और यात्रा रेखाएं भी बनी हुई है, तो ये भी प्लस पॉइंट है। व्यक्ति के जीवन में विदेश में रहने के चांस काफ़ी बढ़ जाते हैं और पूरी जीवन रेखा ही इनकी चंद्र पर्वत पर जा रही है, तो ऐसे लोगों का चांसेस पूरा बढ़ जाता है कि व्यक्ति विदेश में सेटल होने वाला है। और यहाँ पर मनी ट्रायंगल देखे, मनी ट्रायंगल भी एक बुध रेखा चली और अच्छा खासा मनी ट्रायंगल बन रहा है। तो ये इस तरह का मनी ट्रायंगल व्यक्ति के जीवन में कंटिन्यू अच्छी इनकम के स्रोत क्रिएट करवाता है। ये सबसे बड़ा प्लस पॉइंट रहता है। अब चलते इनके शुक्र पर्वत पर। शुक्र पर्वत है काफ़ी अच्छा और काफ़ी शुक्र रेखाएं भी उस पर है, काफ़ी शुक्र रेखा है। तो ये व्यक्ति को अधिक धन प्राप्ति की ओर इशारा करती है। लग्जरियस लाइफ होती है व्यक्ति की इन रेखाओं के कारण, और आम लोगों से ज़्यादा इनके पास धन आता है इन शुक्र रेखाओं के कारण। ये चिंता रेखाएं नहीं है, काफ़ी अच्छी है। और शुक्र पर कोई बहुत बारीक रेखाएं नहीं है कि इनको चिंता करने की ज़रूरत है। हाँ, इनका जो शुक्र पर्वत है बहुत ज़्यादा उभरा हुआ नहीं है, बहुत ज़्यादा उभरा हुआ नहीं होने के कारण व्यक्ति लग्जरी का इतना मोह नहीं रखता। व्यक्ति को जीवन में मिल रही है पर उसका, उसको मोह नहीं होता। ये एक प्लस पॉइंट होता है व्यक्ति के जीवन में जब शुक्र पर्वत बहुत ज़्यादा उभार या गेंद की तरह उभरा ना हो तो। और इनके लगभग सभी ग्रह बहुत ज़्यादा उभरे हुए नहीं है, नॉर्मल है, तो ये बुद्धिजीवी टाइप के व्यक्तित्व होगा इनका। अब चलते इनकी हृदय रेखा की ओर। हृदय रेखा देखे तो अच्छी खासी गुरु पर्वत से कर्व लेकर पूरी घूम रही और एंड में यहाँ पर फ्लड लाइन भी है। तो ऐसे लोग दुख आया तो पाँच से दस मिनट दुखी रहते हैं, उसके बाद खुशी ढूंढते, इस तरह का मानसिकता इनका भी होगा। और कव ले रही है हृदय रेखा, तो ये लोग काफ़ी प्रेमी किस्म के इंसान रहते हैं, सबसे मिलजुल कर रहते हैं, सबसे प्रेम बांटते हैं, इस तरह की इनकी मानसिकता रहती है। और ये बेस्ट हृदय रेखा है। और यहाँ पर कोई भी हृदय रेखा पर माइनस पॉइंट नहीं दिख रहा, एक दो लाइनें इस तरह से चल रही है, तो ये किसी न किसी मोड़ पर सगे वालों को या परिवार के किसी व्यक्ति को या दोस्तों को मदद करेंगे और वो पैसा वापस नहीं आएगा। पर ये दो माइनस पॉइंट छोड़कर इनकी हृदय रेखा पर कोई माइनस पॉइंट नहीं है, काफ़ी अच्छी हृदय रेखा है। और जिसकी माइंड लाइन और हृदय रेखा भी अच्छी होती है तो उसके जीवन में भी पैसे की जो पैमाना है पैसा कमाने का वो ज़्यादा रहता है, क्योंकि जब आपका मन, माइंड और सब कुछ अच्छा रहेगा तो आप सफलता पाने में इजी हो जाता है। अगर बहुत सारा डिस्टर्बेंस है हृदय रेखा पर या माइंड लाइन पर, तो ये भी व्यक्ति को ज़्यादा पैसा कमाने में हेल्प नहीं करती। हाँ, स्पेशल कोई साइन हुए जैसे फिश है या ऐसे कोई ट्रायंगल है या इस तरह के कोई बेटर साइन हुए तो व्यक्ति तकदीर के मा-, मामले में काफ़ी उसको ईश्वर ने सुख प्रदान किया रहता है और वो आगे बढ़ते रहता है। पर जब अगर बहुत कोई साइन नहीं है बेटर, तो आपके हाथ में जीवन रेखा, हार्ट लाइन और माइंड लाइन ये अच्छी हो तो भी व्यक्ति सफलता पाता है। अब चलते हैं इनकी माइंड लाइन पर। माइंड लाइन को देखें तो कंप्लीट जीवन रेखा से शुरू होकर ऐसे सीधी चल रही है और यहाँ आकर रुक गई और यहाँ से एक हल्की सी लाइन और चल रही है। तो माइंड लाइन तो काफ़ी अच्छी है, बुद्धि चातुर्य बहुत होगा और अपने बल बुद्धि, बुद्धि के बल पर ये अच्छा खासा विकास करेंगे जीवन में, इसमें दो राय नहीं, क्योंकि जिसकी भी माइंड लाइन अच्छी होती है तो व्यक्ति अपने बुद्धि के बल पर बहुत अच्छा प्रोग्रेस करता है। अब चलते इनके जीवन रेखा पर। जीवन रेखा पर देखें तो शुरुआत में ही ट्रायंगल दिखता है। तो ऐसे जनरली ट्रायंगल जब जीवन रेखा पर दिखता है तो पाया गया कि ऐसे लोग पढ़ाई के मामले में अच्छे खासे होते हैं और अच्छी पढ़ाई प्राप्त करते, ऐसे जनरली 100 में से 99 हाथों में देखा गया है, क्योंकि ये ट्रायंगल व्यक्ति को कोई ना कोई बेटर डिग्री दिलाता है। और उसके बाद इनकी जीवन रेखा कोई ज़्यादा मुश्किल भरी नहीं थी, काफ़ी आसान थी और यहाँ से इस तरह से चलते चलते पूरी चंद्र पर्वत पर जा रही है। पर इसी जीवन रेखा पर इनको डिस्टर्बेंस जीवन में नहीं होने के बावजूद भी राहु रेखाओं के कारण इनको तकलीफ उठानी पड़ती है पड़ती है जीवन में किसी न किसी मोड़ पर। और ये राहु रेखा एक काफ़ी परेशान करती है। एक उम्र लगभग 28 के आसपास एक राहु रेखा ने इनको काटा है, एक 34 के आसपास इनको राहु रेखा ने काटा है, एक 40 के आसपास, एक 36 के आसपास, एक 40 के आसपास और एक 44 के आसपास इनके जीवन में राहु रेखा काट रही है और एक 52 के आसपास। ये इतने पीरियड में इनको जीवन में कोई ना कोई तकलीफ का सामना करना पड़ेगा। जीवन ब्लॉकेज हो जाता है, जीवन में आर्थिक नुकसान जाता है और बहुत सारी झंझटों का सामना करना पड़ता है। ये हो न हो, वर्तमान समय में भी ये उसी राहु रेखा के असर के कारण काफ़ी तकलीफ उठा रहे होंगे और जिस पर ये गुजरती है उसी को पता है राहु रेखा क्या असर करती है। सब कुछ ब्लॉकेज हो जाता है, हर जगह से नेगेटिव खबरें आती है, कोई काम ढंग से नहीं होता और साथ-साथ में आर्थिक नुकसान भी देती है और बहुत सारा टेंस भी देती है। आर्थिक नुकसान के साथ-साथ टेंस भी काफ़ी क्रिएट होता है और राहु का सीधा वार हमारे दिमाग पर होता है, सब नेगेटिव चीज़ें दिमाग में आती है, आगे भविष्य अंधकारमय लगता है, क्या होगा। पर जैसे ही राहु रेखा का असर पूरा होता है, व्यक्ति का जीवन वापस पटरी पर चलना शुरू होता है और धीरे धीरे वापस आगे बढ़ते रहता है। और इनकी जीवन रेखा पे ऐसा कोई दूसरा माइनस पॉइंट नहीं है जो डिस्कस किया जाए। अच्छा खासा, अच्छी खासी माया जीवन रेखा है और एक अच्छी सफलता इनको हो न हो, उम्र 25 के आसपास इनके जीवन में मिली होगी, क्योंकि एक ऑफशूट काफ़ी बढ़िया ऊपर जा रहा है। तेईस चौबीस के आसपास इनके जीवन में मिली होगी। अब चलते इनके धन रेखा पर, और यहाँ पर देखिए ये राहु रेखा का वार होने के बावजूद भी ये पीरियड इनके लिए गोल्डन रहा होगा, गोल्डन रह रहा होगा, क्योंकि व्यक्ति 40 के बाद अच्छा खासा ट्रायंगल बना हुआ है। इस राहु रेखा के कटाव के बाद भी अच्छा खासा ट्रायंगल बना हुआ है, तो इनका जीवन यहाँ पर अच्छा खासा गोल्डन पीरियड से गुजरेगा, क्योंकि बहुत बड़ा ट्रायंगल इनके जीवन में है। अब इनकी धन रेखा को देखते, धन रेखा इस तरह से चलकर यहाँ पर थोड़ा सा बदलाव लेकर इस तरह से आगे बढ़ रही है और यहाँ से एक और धन रेखा शुरू होकर सूर्य पर्वत की ओर देख रही है। अब इसी धन रेखा पर बहुत बड़ा वार अब यहाँ पर जा रहा है। इनके जीवन में इस पीरियड में लगभग ये उम्र होगी 27 के आसपास। 27 के आसपास जीवन में कोई ना कोई मेजर तकलीफ इनके जीवन में आई होगी, अच्छी खासी, क्योंकि इस राहु रेखा ने पूरी माइंड लाइन को भी काट कर हृदय रेखा तक टच कर रही है, तो ये काफ़ी संकट वाला साल इनके जीवन में रहा होगा। और उसके बाद उम्र लगभग 34 के आसपास एक आर्थिक नुकसान अच्छा खासा गया होगा और उसके बाद इनकी लाइन चेंज हुई होगी और ये छत्तीस साढ़े छत्तीस में और इनका जीवन आगे बढ़ा होगा। कोई ना कोई बदलाव आया होगा या प्रमोशन मिला होगा, कुछ ना कुछ 36 के आसपास इनके जीवन में इस तरह का कार्य हुआ होगा। और इनको फेट लाइन अभी ये जो पेन उठा रहे, ये यहाँ पर कहीं पर भी कटाव नहीं है, पर फिर भी पेन उठा रहे, क्योंकि इस राहु रेखा के कारण उठा रहे। और ये जो रेखा हृदय रेखा से निकलकर इस फेट लाइन को काट रही है, तो ये उम्र लगभग इस समय कोई ना कोई प्रॉपर्टी भी इनके जीवन में आने वाली है और ये पीरियड होगा 41 के आसपास, या परिवार के लिए बहुत ह्यूज खर्च इन्होंने किया होगा इस पीरियड में, 41 42 के आसपास किया होगा या करने वाले होंगे, या कोई व्यक्ति बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट भी करता है तो ये नुकसान वाली लाइन नहीं है, ये व्यक्ति को नुकसान नहीं दिलाती, ये व्यक्ति इन्वेस्टमेंट करता है परिवार के लिए। और इसके बाद इनकी फेट लाइन देखिए यहाँ से जिस तरह से है, तो ये बिजी रखती है व्यक्ति को। जब इस तरह की फेट लाइन रहती है तो सुबह से शाम तक व्यक्ति पैसा कमाने में बिजी रहता है। तो ये यहाँ के बाद 41 42 के बाद ये काफ़ी बिजी हो जाएंगे। और यहाँ से एक और रेखा निकल रही है जो सूर्य पर्वत की ओर जा रही है, ये है, तो हो न हो ये रेखा इनको विदेश से धन प्राप्ति की और इशारा कर रही है। ये लगभग अभी जो रह है जीवन इनके इसी जीवन काल से शुरू हो रही है, तो हो न हो ये इसी पीरियड में कहीं विदेश ना निकल जाए या विदेश से धन प्राप्ति के कोई ऐसे साधन क्रिएट करे जिसके कारण इनकम हो। तो ये पीरियड है इनके जीवन में बदलाव का, क्योंकि इसका जो स्टार्टिंग पॉइंट है ये 41 42 के आसपास का ही है। तो हो न हो इनके जीवन में कोई मेजर बदलाव आने वाला है और ये विदेश की ओर इशारा कर रहा है। पर धन के मामले में कंटिन्यू धन आता रहेगा जीवन भर, कोई तकलीफ मेजर दिख नहीं रही है। आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।